विपक्ष के चहते वकील कपिल सिबल सवालों के खेरे में हैं कपिल सिबल अब देश के सामने एक्सपोज हो गए हैं इस बार सुप्रिम कोर्ट में कपिल सिबल की पोल खुल गई हैं कपिल सिबल और अविशेक मनुस सिंग भी ऐसा वकील हैं जो विपक्षी नेताओं और वि सब्सक्राइब कर दिया कि वो अपनी बगले जाकने लग गए कैसे सुप्रीम कोर्ट में फस गये हैं कपिल से बल बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में दरसल कोलकाता रेप मर्डर केस में सुनवाई कि दौरान मुखिने आधिश डीवाई चैंद्रचूड ने फिर से घटना पोस्ट मॉर्टम और F.I.R. की टाइम लाइन को लेकर सवाल उठाए हैं। कोट ने आरोपी की मेडिकल रिपोर्ट को लेकर भी सवाल किया। इस पर पशिम बंगाल सरकार की ओर से कोट में पेश हुए एड़ोकेट कपिलसेबल ने कहा की रिपोर्ट सेंटरल व्यूरो आफ इन्वेस्टिगेशन को स्वाप दी गई है। वहीं सॉलिसेटर जनरल तुशार मेहता ने कहा की ऐसी कोई रिपोर्ट नहीं मिली है। उन्होंने कहा की सीवी आई ने घटना के पांचवे दिन चांच शुरू की और तब तक सब कुछ बदल दिया गया था। उन्होंने कहा की सबसे जादा चौकाने बाली बात तो ये है की अंतिम संसकार के बाद रात को ग्यारा बज़ कर पैतालेश मिनट पर एफ आयार दर्च की गई। इस पर कपेल सिबल ने जवाब दिया की हर चीज की वीडियोग्राफी की आई आर है और कुछ भी नहीं बदला गया है। पूछा कि क्या अननैचुरेल डेथ रात को ग्यारा वज़ कर बीस मिनट पर तरच की गई। यानि यूडी रजिस्टर होने से पहले ही पोस्ट मार्टम हो गया। कपेल सिबल ने इसके जवाब में कहा कि बरामत की लिस्ट में भी यूडी केस मेंशन है। पोस्ट मार्टम रिपोर्ट में भी और हर दस्तावेज में हैं और सब कुछ 11 वज़े से पहले हो गया था। इस मामले पर कपेल सिबल घिर गए हैं। सुनवाई के दरान सुप्रिम कोर्ट का माहौल बहुत गंभीर था। इस दरान सीबी आई का प्रतिनी धित तो कर रहे है सॉलिसीट जनरल तुशार महिता ने पश्रिम बंगाल सरकार के ओर से पेश हुए बकेल कपेल सिबल पर भढ़क गया। दरसल तुशार महिता की एक दलिर पर कपेल सिबल हस पड़े। सिबल के इस हरकत पर तुशार महिता ने कपेल सिबल पर भढ़कते हुए कहा कि किसी की जान चली गई है कम से कम हसियतों मत। मामले की सुनवाई के दोरान सुप्रिम कोर्ट ने पश्रिम बंगाल सरकार, राजी पूलेस और अस्पताल प्रिशासन पर कई सवाल उठा है वहीं बीजेपी ने भी कपेल सिबल पर निशानस साधा है। नहीं दिखाया। स्वाली सीटर जनरल तुशार मेहता को कपेल सिबल को याद दिलाना पड़ा कि हसना नहीं। बिरर पोल्ट और एमेच नियूज।